नमस्कार, आप देख रहे हैं Reports India. Turkey के राष्ट्रपति रेसेप तैयब Erdogan ने कश्मीर मुद्दे पर Pakistan का समर्थन किया है। उन्होंने Pakistan की संसद में संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए कहा कि हमारे कश्मीरी भाई बहन दशकों से बहुत कुछ झेल रहे हैं। इस दौरान उन्होंने बिना भारत का नाम लिए कहा कि हाल ही में उठाए गए एक तरफा कदमों की वजह से उनकी पीड़ा और बढ़ गई है। कश्मीर का मुद्दा संघर्ष या दमन के जरिए नहीं सुलझाया जा सकता है। इस मसले को न्याय और पारदर्शिता से ही हल किया जा सकता है। इस तरह से निकाला गया समाधान ही सभी पक्षों के हित में होगा। Erdogan ने कहा कि Turkey के कैनाकले में जो सौ साल पहले हुआ, अब वही कश्मीर में दोहराया जा रहा है। Turkey इस दमन के खिलाफ अपनी आवाज उठाना जारी रखेगा। Erdogan ने कहा, Pakistan और Turkey की दोस्ती साझा हितों पर नहीं बल्कि प्रेम पर आधारित है। आज कश्मीर का मुद्दा जितना Pakistan के दिल के करीब है, उतना ही हमारे भी है। पहले की ही तरह हम भविष्य में भी इस मुद्दे पर Pakistan को समर्थन देना जारी रखेंगे। बता दें कि Turkey ने संयुक्त राष्ट्र महासभा U N G A की बैठक में भी कश्मीर मुद्दे पर ऐसा ही रुख अपनाया था। Turkey के राष्ट्रपति ने आतंकवाद खत्म करने की कोशिशों के लिए Pakistan की सराहना की। उन्होंने कहा कि Pakistan शांति और स्थिरता की राह पर है। साथ ही कहा कि शांति और स्थिरता कुछ दिनों के प्रयास से ही नहीं आ जाती, इसके लिए लंबे समय तक लगातार मेहनत करनी होगी। Pakistan और Turkey अपनी भौगोलिक स्थिति की वजह से आतंकवाद से सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। हम आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में Pakistan को सहयोग देना जारी रखेंगे। Turkey के राष्ट्रपति ने Pakistan के प्रधानमंत्री Imran Khan को आश्वासन दिया कि एफ ए टी एफ से ब्लैकलिस्ट होने के खतरे से निकालने में भी वो पूरी मदद करेंगे। Erdogan ने दोस्ती का जिक्र करते हुए कहा कि अतीत में Pakistan ने हमेशा Turkey का साथ दिया है। हम कभी भी उस मदद को नहीं भूल सकते हैं जो हमारी आज़ादी की लड़ाई के दौरान Pakistan के लोगों ने की थी। उन्होंने उन्नीस सौ पंद्रह के युद्ध का जिक्र करते हुए कहा, जब हम डार्डेनल्स स्ट्रेट को बचाने के लिए जंग लड़ रहे थे, तब छह हज़ार किलोमीटर दूर लाहौर स्क्वायर पर हमारे समर्थन में रैली की जा रही थी। लाहौर स्क्वायर में हुई ऐतिहासिक रैली में भारी संख्या में मुस्लिम इकट्ठा हुए थे और ब्रिटिश हुकूमत के दबाव के बावजूद Turkey के लिए चंदा जुटाया था। इस दौरान Erdogan ने संसद के संयुक्त सत्र को संबोधित करने का मौका देने के लिए Pakistan का शुक्रिया अदा किया। आज इस रिपोर्ट में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Reports India की खबर।